प्रेज द लॉर्ड. मेरे प्रिय भाई ने सुंदर से सुबह के लिए आप सभी मसीह भाई बहनों को बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। हालेलुया। क्योंकि परमेश्वर ने हमें सुरक्षित रखा। आज परमेश्वर ने हमारे जीवन में एक नए नया दिन दिया, एक नई आशीष दी, एक नई उम्मीद दी। क्योंकि परमेश्वर ने हमारे जीवन में एक नया प्रकाश दिया ताकि हम प्रभु से प्रार्थना करें, विनती करें और जो परमेश्वर की योजनाएं हमारे जीवन में, जो कार्य हैं उसे हम कर सकें। इसीलिए परमेश्वर ने हमारे प्राणों की रक्षा की, हमारे घर परिवार, हमारे बच्चों को हमें हर तरीके से परमेश्वर ने सुरक्षित रखा। उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। हालेलुया। क्योंकि परमेश्वर का वचन कहता है, मत डर, क्योंकि मैं तेरी सहायता करूंगा और तेरी मदद करूंगा। क्योंकि यीशु मसीह ने हमेशा कहा है, मत डर और भरोसा रख और विश्वास रख, मैं तेरे जीवन में बहुत सारी आशीष दूंगा। विश्वास कमजोर ना हो और तेरा मन कच्चा ना हो। क्योंकि परमेश्वर का वचन कहता है, भरोसा और विश्वास के साथ हम परमेश्वर के जब प्रार्थना करते हैं तो परमेश्वर का वचन कहता है कि मैं तुझे आश्वासन देता हूं कि तू भय-, भयभीत ना हो, ना डर, क्योंकि परमेश्वर हमारी मदद करता है। जिस तरीके से प्रकाशित वाक्य अध्याय दो और वचन नंबर दस में लिखा है, यहाँ पे शैतान के विषय में कहा गया है, तू जो तकलीफें झेलने वाला है उनसे मत डर। देखो, शैतान तुम में से कुछ लोगों को कैद में डलवाता रहेगा ताकि तुम पूरी हद तक परखे जाओ और तुम्हें दस दिन तक तकलीफ झेलनी पड़ेगी, लेकिन तुम आखिरी सांस तक वफादार बने रहना, तब मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। हालेलुया। यहाँ पे परमेश्वर का वचन कहता है, शैतान हमें हर प्रकार की तकलीफों में देखना चाहता है। शैतान हमें हर प्रकार के, अ, अनेक प्रकार के कामों में उलझना चाहता है, उलझाना चाहता है। क्योंकि जब हम परमेश्वर के वचन से प्रार्थना करते हैं, विनती करते हैं, तो प्रभु का वचन यहाँ पे कहता है, तुम में से बहुत सारे लोगों को शैतान बहुत सारी चीज़ों में फंसा देगा, बहुत सारी तकलीफों में, दुख में, परेशानी में, बीमारी में, समस्याओं में, अनेक प्रकार की समस्याओं में। लेकिन हमें डरना नहीं है। यीशु मसीह ने कहा, दस दिन तक त-, तकलीफें झेलनी पड़ेंगी, लेकिन तुम आखिरी सांस तक वफादार बने रहना और प्रार्थना में लगे रहना, तब मैं तुम्हें जिंदगी का ताज दूंगा और तेरे जीवन में आशीष दूंगा। तेरे बच्चों के जीवन, तेरे घर में, तेरे बेटे और बेटियों को सभी को मैं और तेरे हर प्रकार के कामकाज में तेरी मदद करूंगा और तेरी सहायता करूंगा। हालेलुया। क्योंकि जिस तरीके से अगला वचन देखते हैं, इसी पुस्तक में लिखा गया, अध्याय बारह वचन नंबर सत्रह में लिखा है, और अजगर औरत पर भड़क उठा और उस औरत के वंश के बाकी बचे हुए को युद्ध करने के लिए निकल पड़ा, जो परमेश्वर की आज्ञाएं मानते हैं और उन्हें यीशु की गवाही देने का काम मिला हुआ है। मेरे प्रिय बहन, यहाँ पे परमेश्वर का वचन कहता है कि जब हम देखते हैं, बाइबल को पढ़ते हैं, तो शैतान बहुत जगह हमें देखने को मिलता है। बहुत लोगों के जीवन में अटैक किया, जो कि आज भी बाइबल में लिखा हुआ है साफ-साफ शब्दों में। इसीलिए शैतान आपको जिस तरीके से युद्ध के लिए हमेशा तैयार करता रहेगा। युद्ध का मतलब बीमारी, दुख, चिंता, परेशानी, अनेक प्रकार की समस्याओं से आपको लड़ना होगा, युद्ध करना होगा। इसीलिए शैतान यही चाहता है कि आप हमेशा इन चीज़ों में उलझे रहें, आप डरते रहें, घबराते रहें। तो यीशु मसीह ने कहा, मत डर, इन सब चीज़ों से मत डर और भरोसा रख और विश्वास रख। इसीलिए दूसरा कुरिन्थियों अध्याय दो और ग्यारह में लिखा है, ताकि शैतान हम पर हावी ना हो जाए, क्योंकि हम जो उसकी चालबाजियों से अनजान नहीं हैं। हम अच्छी तरीके से जानते हैं कि शैतान किसी न किसी रीति से, किसी न किसी कारणवश हमारे जीवन में अटैक करता है, हम पर हमला करता है, हमारे बच्चों के ऊपर हो सकता है, हमारे बेटे और बेटियों के ऊपर हो सकता है। तो हमें डरना नहीं है, हमें घबराना नहीं है, हमें प्रार्थना में बने रहना और विश्वास रखना कि परमेश्वर हमारे जीवन में ब्लेसिंग करे, हमें आशीष दे। इसीलिए लिखा है दूसरा राजा अध्याय यहाँ पे अठारह वचन नंबर एक में लिखा है, यहाँ पे सुलेमान कहते हैं, जब इजराइल के इस तरीके से एला के बेटे को होसा होसे के राजा राज का तीसरा साल चल रहा था, तब यहूदा में राजा जिस तरीके से आहा का बेटा हिजकिय्याह राजा बन गया। मेरे प्रिय बहनों, राजा हिजकिय्याह के बारे में हम जानते हैं, राजा हिजकिय्याह मरने पर था, लेकिन परमेश्वर ने उसके जीवन को पंद्रह वर्ष आयु उसको बढ़ा दिया था। तो उसकी प्रार्थना में वो सामर्थ्य, वो ताकत थी कि परमेश्वर ने उसकी प्रार्थना को सुना और उसको आशीष दी। और जब अगला वचन यहाँ पे देखते हैं, दूसरा में लिखा है, उस समय हिजकिय्याह पच्चीस साल का था और उसने यरूशलेम में रह करके उनतीस साल राज किया। उसकी माँ का नाम जिस तरीके से अभी था, जो कि जिस तरीके जकरिया की बेटी थी। मेरे प्रिय भाइयों, बहुत सारी बातें हमें यहाँ पे देखने को तब मिलती हैं जब हम बाइबल के वचनों को पढ़ते हैं, जब प्रार्थना करते हैं, विनती करते हैं, तो हम बहुत कुछ हमें देखने को मिलता है। क्योंकि राजा जिस तरीके से यहाँ पे, जिस तरीके से यहाँ पे लिखा गया है, उसके शैतान के हर प्रकार की चालबाजियों से हमें सावधान रहना, हमें बचना है। क्योंकि राजा हिजकिय्याह ये नहीं चाहता था कि उसके जीवन में जब वो मरे तो उसकी जो प्रजा है, उसके जो लोग हैं, वो परेशान हो जाएं, जो उनके राज्य में जो सामग्री है वो दूसरा कोई राज्य का राजा लूट करके ले जाए। इसीलिए वो परमेश्वर से प्रार्थना करता था कि परमेश्वर मेरी आयु को तू बढ़ा दे, क्योंकि राजा हिजकिय्याह के जीवन में संदेश आ चुका कि तू मरने पर था, जो अपने घर घराने और राज्य को जो आखिरी अंतिम जो संदेश देना है वो दे दे। लेकिन तभी राजा यहाँ पे सोचता है कि अभी मेरे राज्य में कोई राज्य करने वाला, संभालने वाला नहीं है। तो उसने परमेश्वर से प्रार्थना की और परमेश्वर ने उसकी प्रार्थना को सुनी। वैसे ही परमेश्वर का वचन यहाँ पे राजा हिजकिय्याह हो सकता था, डर सकता था, वो डर सकता था, लेकिन उसने परमेश्वर से मदद मांगी, परमेश्वर ने उसकी मदद भी की। और इसी तरीके लिखा गया है, हिजकिय्याह यहोवा की नज़र में सही काम करता रहा, ठीक जैसे उसके पुरखे और उसके जिस तरीके से बाप दादाओं ने किया था। तो मेरे प्रिय भाई बहनों, आज हमें विश्वास रखना और भरोसा रखना है तो हमारे जीवन में भी परमेश्वर बड़े-बड़े काम करेगा और बड़ी-बड़ी आशीष देगा। तो आइए सभी लोग मिलकर के प्रार्थना करते हैं, विनती करते हैं कि प्रभु आज के इस सुंदर से समय के लिए हमारे जीवन में बड़ी-बड़ी आशीष दे और हमें परमेश्वर सतकलम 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 यीशु मसीह के नाम से पिता परमेश्वर हम आपका धन्यवाद करते हैं। पिता परमेश्वर सुंदर से समय के लिए जो आज आपके बच्चे, आपके बेटे और बेटियां प्रार्थना करते हैं, रिसीव करते हैं यीशु मसीह के नाम से।
In the name of Jesus Yeshu Masih के नाम से। हालेलुया। धन्यवाद Yeshu, धन्यवाद Yeshu प्रभु, आपकी स्तुति हो, आपकी महिमा हो। In the name of Jesus Yeshu Masih के नाम से आज हम हर प्रकार की गंदी आत्मा और दुष्ट आत्माओं के लिए आज्ञा देते हैं पवित्र Yeshu मसीह के लहू के नाम से। पिता परमेश्वर, जितने आज आपके बच्चे और बेटे और बेटियां सभी लोग मिल करके प्रार्थना करते हैं, रिसीव करते हैं, आज इनके घर को, इनके हालात को बदल Yeshu मसीह के नाम से। In the name of Jesus Yeshu Masih के नाम से आपने हर प्रकार के दुखियों के ऊपर हाथ रखा है, आपने हर प्रकार के लाचार को पिता परमेश्वर आपने आगे बढ़ाया है, आपने हर प्रकार के कोढ़ियों को, हर प्रकार की बीमारियों को आपने शुद्ध किया, आपने उसे बचाया है। उनके हालातों में पिता परमेश्वर रह करके आपने उनकी सहायता की, मदद की। आज उन हर गरीबों के पिता परमेश्वर आप मसीहा हैं, आज जिनके ऊपर शैतानी ताकत और हर प्रकार के बंधन, श्राप, कर्ज मुक्त करें Yeshu मसीह के नाम से। आज जिनके जीवन में अनेक प्रकार की शैतानी ताकत आज वो काम करती है, Yeshu मसीह के नाम से हम प्रार्थना करते हैं, दुआ करते हैं कि प्रभु उनके हालात को देख Yeshu मसीह के नाम से। आज जो डरे हैं, आज जो भयभीत हैं, आज जो चिंतित हैं अपने भविष्य को लेकर के, अपने बच्चों के भविष्य को लेकर के Yeshu मसीह के नाम से, in the name of Jesus Yeshu Masih के नाम से सतकलम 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 Yeshu मसीह के नाम से छू पिता परमेश्वर छू। इसी वक्त हर प्रकार की शैतानी ताकत, दुष्ट आत्मा और गंदी आत्माओं के लिए मैं आज्ञा देता हूँ, सिर से लेकर के पैर तक तमाम दुख दर्द भरे अंगों को जला दे Yeshu मसीह के नाम से। आज Yeshu मसीह के पवित्र लहू के नाम से पवित्र आत्मा के द्वारा वो हर प्रकार की गंदी आत्मा और दुष्ट आत्माएं आज इनके घर से, परिवार से, इनके बच्चों के जीवन से निकल। हे शैतान, दुष्ट आत्माएं, गंदी आत्मा, मैं आज्ञा देता हूँ Yeshu मसीह के नाम से। ये जैसे प्रार्थना को रिसीव करते हैं, रिसीव करते हैं पिता परमेश्वर इनके जीवन के हर प्रकार के सर्दी, जुकाम, बुखार, चाहे छोटी से लेकर के बड़ी से बड़ी बीमारियां क्यों ना हो पिता परमेश्वर, आज जिनको खुद समझ में नहीं आता कि मेरे शरीर में कौन सी बीमारी है, आज पिता परमेश्वर उसके लिए मैं प्रार्थना करता हूँ और आज्ञा देता हूँ Yeshu मसीह के नाम से। इसी वक्त निकल और ये हमेशा स्वस्थ रहें Yeshu मसीह के नाम से, हमेशा खुशियाँ मनाएं पिता परमेश्वर। आज जो डिप्रेशन में चले गए हैं, आज जो मसीह भाई बहन डिप्रेशन में हैं, आज उनके लिए प्रार्थना करता हूँ। आज जो चिंता बहुत करते हैं, आज जो बहुत सारी समस्याओं का आज वो सामना करते हैं, आज वो डरे हैं, भयभीत हैं, आज वो समाज में नहीं निकलते हैं Yeshu मसीह के नाम से, अपने घर और परिवार से नहीं बोलते Yeshu मसीह के नाम से, उसके लिए प्रार्थना करता हूँ Yeshu मसीह के नाम से। आज जो अपने बच्चों से नफरत करते हैं, लड़ाई करते हैं, झगड़े करते हैं Yeshu मसीह के नाम से, उनके लिए प्रार्थना करते हैं। आज जो बच्चे अपने माता पिता का आदर और सम्मान नहीं करते, उनके लिए प्रार्थना दुआ करता हूं कि परमेश्वर आज उनके बच्चों की देखभाल करे Yeshu मसीह के नाम से। In the name of Jesus Yeshu Masih के नाम से। हालेलुया। धन्यवाद Yeshu मसीह के नाम से। छो पिता परमेश्वर Yeshu मसीह के नाम से। इसी वक्त इसी घड़ी में आज्ञा देता हूँ Yeshu मसीह के नाम से, आपके पवित्र लहू के नाम से। आपके स्वर्गदूत जहाँ कहीं पर भी हो पिता परमेश्वर, आज इन भाई और बहनों के घर में आए पिता परमेश्वर, और इनके घर की रक्षा करे, सुरक्षा करे, कवच बन करके आए पिता परमेश्वर Yeshu मसीह के नाम से। अपने स्वर्गदूतों को आज्ञा दीजिए, आज्ञा दीजिए वो जाएं। आज जो भी मसीह भाई बहन जहाँ भी किसी भी देश, किसी भी राज्य, किसी भी शहर, किसी भी स्थान में बैठा Yeshu मसीह के नाम से प्रार्थना को रिसीव कर रहा है, सुन रहा है, उसके घर में अनेक प्रकार की खुशियाँ आने पाए। आज जिनके बिजनेस, काम धंधे, आज नौकरी, जॉब, अनेक प्रकार की चीज़ें बंद पड़ी हैं या ख़त्म हो चुकी है या नहीं मिल रही, Yeshu मसीह के नाम से आज उसके लिए आज्ञा देते हैं कि वह हर प्रकार का श्राप, वो हर प्रकार के बंधन, वो हर प्रकार के जादू टोने जो इनके पड़ोसियों ने इनके प्रति कराए Yeshu मसीह के नाम से, उसके लिए मैं आज्ञा देता हूँ, आज्ञा देता हूँ Yeshu मसीह के नाम से। वो हर प्रकार के शैतानी की चाल Yeshu मसीह के नाम से उसे नाकाम कर Yeshu मसीह के नाम से। आज जो सोच लिए कि मैं डिप्रेशन से कभी बाहर नहीं आ सकता, आज जिन भाइयों ने शराब की लत को आज अपने जीवन में ला लिया Yeshu मसीह के नाम से, आज वो सोचता है कि मैं नहीं निकल सकता हूँ, लेकिन परमेश्वर आज इस पानी को ये पिएंगे Yeshu मसीह के नाम से और इनके घर से वो हर प्रकार की समस्याएं, वो हर प्रकार की दुष्ट आत्माएं, गंदी आत्माएं निकलेगी Yeshu मसीह के नाम से। In the name of Jesus, Yeshu मसीह के नाम से छू पिता परमेश्वर Yeshu मसीह के नाम से। हालेलुया, हालेलुया, धन्यवाद Yeshu मसीह के नाम से। In the name of Jesus, Yeshu मसीह के नाम से। हे पिता, आपने तो कहा है कि मैं हर प्रकार के दुख और चिंताओं को, मुसीबत को दूर करने वाला हूँ। तो पिता आज ये बच्चे आपके आंसुओं से पिता परमेश्वर आपके चरणों को आज धोते हैं पिता परमेश्वर Yeshu मसीह के नाम से। आपके चरणों को पिता परमेश्वर अपने आंसुओं से भिगोते हैं, रोते हैं, बिलखते हैं, परेशान हैं, हताश है, निराश है अपने जीवन में पिता परमेश्वर। आज इनका सहारा कोई नहीं, लेकिन पिता परमेश्वर हम जानते हैं कि आप वो सर्वशक्तिमान परमेश्वर हैं। आप हर एक इंसानों के सहारा हैं जो आपसे मदद मांगता है, आपसे जो प्रार्थना करता है, विनती करता है, दुआ करता है, आप उसकी प्रार्थना को सुनते हैं पिता परमेश्वर। आज जिनके बच्चे नहीं पिता परमेश्वर उसके लिए दुआ करते हैं। हम सभी मसीह भाई बहनों प्रार्थना करते हैं कि हर एक एक मसीह भाई बहनों के घर में खुशियाँ हो, बच्चे हो, परिवार हो, घर हो पिता परमेश्वर। और जिनकी शादियाँ नहीं होती पिता परमेश्वर, जो रिश्ते टूट जाते हैं, जो नौकरी है, जॉब है, अनेक प्रकार की चिंताओं को लेकर के आज वो बहुत ज़्यादा परेशान है, हताश से, निराश है, उसके लिए प्रार्थना करते हैं, दुआ करते हैं कि परमेश्वर उनके हालात को बदल, उनके हर प्रकार की परिस्थितियों को बदल, उनके बच्चों के जीवन को देख Yeshu मसीह के नाम से। आज जो रोते हैं, जिनके आंसू बहते हैं पिता परमेश्वर, इस समय परेशान, हताश से, निराश अपने जीवन Yeshu मसीह के नाम से। आज जो बहुत दिनों से दवा खा रहे हैं, सर्दी, जुकाम, बुखार, पैरों में दर्द, घुटनों में दर्द, कैंसर जैसी भयानक बीमारी, लीवर इन्फेक्शन हो चुका है पिता परमेश्वर, किडनी में प्रॉब्लम आ चुकी है Yeshu मसीह के नाम से, स्टोन हो चुका है Yeshu मसीह के नाम से। इसी वक्त वो पथरी, वो हर प्रकार की जो समस्याएं हैं, जो बीमारियां हैं, जो आंखों में इन्फेक्शन हो चुका है, स्किन में इन्फेक्शन हो चुका है, बाल बहुत झड़ रहे हैं Yeshu मसीह के नाम से। बहनों के जीवन में पिता परमेश्वर उनका ब्लड बहुत कम हो चुका है Yeshu मसीह के नाम से, उसके लिए प्रार्थना करता हूँ और आज्ञा देता हूँ कि आज इस प्रार्थना को सुनने के बाद उनके जीवन में एक प्रकाश आए, एक रोशनी आए, एक उम्मीद आए, ताकि पिता परमेश्वर वो अपने जीवन को अच्छे से जी सकें और आपके समक्ष बने रहे। पिता परमेश्वर आपसे प्रार्थना करते रहें, आपसे दुआ करते रहें Yeshu मसीह के नाम से। In the name of Jesus, Yeshu मसीह के नाम से। शतकलम शतकलम शतकलम, हे दुष्ट आत्माएं, गंदी आत्माएं निकल। इसी वक्त मैं आज्ञा देता हूँ, आज्ञा दीजिए, आप आज्ञा दीजिए इसी वक्त वो हर प्रकार की शैतानी ताकत, वो हर प्रकार के बंधन आपके घर से, आपके परिवार से, आपके बच्चों के जीवन से, आपके बेटे और बेटियों के जीवन से निकलने जा रही Yeshu मसीह के नाम से। In the name of Jesus Yeshu मसीह के नाम से। In the name of Jesus Yeshu मसीह के नाम से। इसी वक्त निकल ये दुष्ट आत्मा, गंदी आत्मा Yeshu मसीह के नाम से। इसी घड़ी हम आज्ञा देते हैं दुष्ट आत्मा, गंदी आत्मा Yeshu मसीह के नाम से। हालेलुया हालेलुया। धन्यवाद Yeshu, धन्यवाद Yeshu मसीह के नाम। छू पिता छू। इसी वक्त वो शैतानी ताकत, वो हर प्रकार के बंधन, श्राप, कर्ज मुक्त कर Yeshu मसीह, आजाद करी नहीं, आजाद कर Yeshu मसीह के नाम से। In the name of Jesus Yeshu मसीह के नाम से। इसी वक्त आजाद कर Yeshu मसीह के नाम से हम आज्ञा देते हैं Yeshu मसीह के नाम से। इसी वक्त, इसी घड़ी पिता परमेश्वर आज इनके जीवन को चंगा कर। आज जो बहनें रोती हैं, जो भाई रोते हैं, जो बच्चे रोते हैं, आज जो परेशान हैं, आज जो बुजुर्ग हो चुके हैं, वो अपने जीवन में बहुत ज़्यादा हताशा और निराशा का सामना करते हैं Yeshu मसीह के नाम से। हर एक चीज़ों के लिए मैं आज्ञा देता हूँ इसी वक्त Yeshu मसीह के नाम से आज उनके जीवन से वो शैतानी ताकत, वो हर प्रकार के काम धंधे, वो बिजनेस चलने लगी Yeshu मसीह के नाम से, और शैतान इनके कामों से, इनके धंधों से, इनके बिजनेस से दूर हो Yeshu मसीह के नाम से। निकल Yeshu मसीह के नाम से। हम प्रार्थना और विनती और दुआ करते हैं Yeshu मसीह के नाम से। हालेलुया हालेलुया। धन्यवाद Yeshu, धन्यवाद Yeshu मसीह के नाम से। दूर हो, निकल इसी वक्त, निकल Yeshu मसीह के नाम से। छू पिता परमेश्वर, छू पिता परमेश्वर मसीह के नाम से पिता परमेश्वर, आमीन।